कि नमस्कार दोस्तों कि दोस्तों सुसाइड कहने को तो बहुत ही छोटा सब्द है लेकिन छोड़ जाता है बहुत कुछ दोस्तों मेरी नजर में सुसाइड करने वाला सबसे कायर इंसान है इस दुम्यादा सुसाइड से जिन्दगी का सोलुशन नहीं है मेरे दोस्त जिन्दगी में आये हो तो लड़ना सीखू परेशनी आएगी रुकावटे आएगी पर इन सब को अजीव करना सुसाइड कोई सोलुशन नहीं है जिन्दगी का सुसाइड करने का मतलब है आप तो फिर हो गए पर छोड़ के पिछे अपने परिवार को उनका क्या हाल होगा सोचा कभी आप नहीं है नहीं मेरे दोस्त जिन्दगी में सब कुछ करना लेकिन आत्मत्य कभी नहीं करना कि आत्मत्य वो लोग करते हैं जो जिन्दगी से लड़ नहीं सकते जिन्दगी से हार मान लेते हैं इस्ट्रेगल नहीं कर सकते हैं कि उनकी कैपेशीटी नहीं होती है यार इतने कमजोर तो नहीं है बगवान ने अपने को इंसान बनाया सद गुद्धी दी है हाथ पेर सब कुछ मतलब सर्व संपन मनाया भगवान ने फिर भी हम लोग ऐसा कदम क्यो उठाते हैं मेरे दोस्ट जिन्दगी का सोलूशन आत्मत्या नहीं है जीवन में श्ट्रगल करो लड़ो जिन्दगी से परिशानिया समस्या सब आएगी बट उनको चीव करो लेकिन सुसाइग जिन्दगी का सोलूशन नहीं है मेरे दोस्ट क्या संदेश देंगे क्या संदेश जाएगा समाज में नेगिटिविटी क्या सीखेंगे अपने बच्चे कि थोड़ी सी परिशानी आई हो सुसाइड कर लो नहीं मेरे दोस्ट ये चीज़े अपने को जिवन में नहीं सीखनी है और अपने आपको मजबूत रखना है अगर जीवन में कोई परिशानी है तो आप किसी दोस्ट को किसी अपने जो निजी है उसको अपने प्रोब्लम सेयर करो सेयर करने से समस्या कम होती है प्रोब्लम कम होती है आज हर एक इंसान के डिप्रेशन की समस्या बट डिप्रेशन में रहना किसी को कुछ अपने समस्या नहीं बताना ये सोल्यूशन नहीं है मेरे दोस्ट जिंदगी में पैसा, सौरत, सब कुछ होते हुए भी लोग डिप्रेशन में और ये कदम उठाते है बहुत ही गलत बैसला होता है दोस्टो मेरा ये ही कहना है जीवन में कभी हार मत मानो लड़ते रहो, संगर्स करते रहो जीवन में कोई न कोई सोल्यूशन जरूर निकलेगा ऐसी कोई समस्या बनी ही नहीं जिसका कोई सोल्यूशन नहीं हो तो दोस्तो ऐसा कदम जीवन में कभी भूलके भी नहीं उठाना क्योंकि आने वाले पीड़ी अपने से क्या सीखेगी आने वाले बच्चे अपने से क्या सीखेंगी वो आप पे निर्वर करता है आप उन्हों बच्चों को ऐसा रास्ता दिखाना चाहते हो या इस दुनिया से लड़कर संगर्स करकर संगर्स करके अपने मुकाम तक पहुँचने का संदेश आप संगर्स को देना चाहते हो वो आप पे डिपेंड करता है नमस्ते जैस रिसा